ओम शांति। एक तीन दो हज़ार तेईस के बाबा के साकार अनमोल धारणा युक्त मधुर महावाक्य हैं, जिनमें बाबा ने कहा है, तुम बच्चों को अभी सृष्टि के पास प्रेजेंट फ्यूचर की नॉलेज मिली है और तुम स्वदर्शन चक्रधारी बन गए। फिर बाबा ने कहा, परफेक्ट बनने के लिए विचार सागर मंथन करो, अपने आप से बातें करो, बाबा के लिए शुक्रिया करो। बाबा आप कितने मीठे हैं, कितने प्यारे हैं। बाबा मैं आत्मा शांत स्वरूप हूँ, सुख स्वरूप हूँ, स्वदर्शन चक्रधारी हूँ, आदि आदि। तो जितना मंथन करेंगे, चिंतन करेंगे, ज्ञान की गुह्यता में जाएंगे, ज्ञान बढ़ता जाएगा। फिर बाबा ने कहा, तुम शिव शक्तियाँ हो। गीत भी है, माता ओ माता तो सबकी भाग्य विधाता। तो तुम शिव शक्तियाँ सदा इस नशे में रहना है। मीठे बच्चे, बेहद ड्रामा के आदि मध्य अंत को समझना है। जो पास्ट हुआ वही अब फिर प्रेजेंट होना है। अभी संगमयुग प्रेजेंट है, फिर सतयुग आना है। <coughs> क्वेश्चन है, श्रीमत पर अपने आप को परफेक्ट बनाने की विधि कौन सी है? आंसर, अपने आप को परफेक्ट बनाने के लिए विचार सागर मंथन करो, अपने आप से बातें करो। बाबा आप कितने मीठे हो, हम भी आप जैसा मीठा बनेंगे, हम भी आपके समान मास्टर ज्ञान सागर बन सबको ज्ञान देंगे, किसी को भी नाराज़ नहीं करेंगे। शांति हमारा स्वधर्म है, हम सदा शांत रहेंगे। अशरीरी बनने का अभ्यास करेंगे। ऐसी ऐसी स्वयं से बातें कर स्वयं को परफेक्ट बनाना है। गीत माता ओ माता जीवन की दाता। ओम शांति। शिव भगवानो वाच्य। सिर्फ भगवानो वाच्य कहने से मनुष्य कुछ नहीं समझ सकेंगे, नाम जरूर लेना पड़ता है। <coughs> सॉरी।
गीता सुनाने वाले जो भी हैं वह कहते हैं कृष्ण भगवानुवाच्य। वह पास्ट में हो गए हैं, समझते हैं श्री कृष्ण आया था और गीता सुनाई थी, वह राजयोग सिखाया था। अब जो पास्ट हो गया वह फिर प्रेजेंट जरूर होना है, जो प्रेजेंट है वो फिर पास्ट होना है, जो पास्ट हो जाएगा उसको कहेंगे बीत गई। तो अब शिव बाबा आया है, जरूर होकर गया है। शिव भगवानुवाच्य, जो ऊंचे ते ऊंच हैं वो सबका बाप है, जिसको सर्वशक्तिमान कहा जाता है, वह बैठ समझाते हैं। <clears throat> तुम उनके बच्चे शिव शक्तियाँ हो। शिव शक्ति की महिमा गीत में सुनी ना, शिव शक्ति जगदम्बा होकर गई हैं, जिसका ये यादगार है। होकर गए हैं फिर आने हैं जरूर। जैसे सतयुग पास्ट हुआ, अब कलयुग है, फिर सतयुग आने वाला है। अभी है पुरानी दुनिया और नई दुनिया का संगम। जरूर नई दुनिया होकर गई है, अब पुरानी दुनिया है। जो सतयुग पास्ट हुआ है फिर भविष्य में आना है। यह समझ की बात है। ज्ञान है ही समझ, वह है भक्ति और यह है ज्ञान। सृष्टि का चक्र कैसे फिरता है वह समझना है। उनको समझने बगैर मनुष्य कुछ भी समझ नहीं सकते। ड्रामा के आदि मध्य अंत को समझना है। उस हद के ड्रामा के आदि मध्य अंत को तो जानते हैं। यह है <clears throat> बेहद का ड्रामा। इसको मनुष्य समझ नहीं सकते हैं। बाप जो बेहद का मालिक है वही खुद आकर समझाते हैं। शिव बाबा के अलावा कोई भी सृष्टि के पास्ट प्रेजेंट फ्यूचर की नॉलेज नहीं दे सकते, बाबा ही आकर के देते हैं। इसको मनुष्य समझ नहीं सकते। बाप जो बेहद का मालिक है वही खुद आकर समझाते हैं। शिव भगवानुवाच्य है, ना कि श्री कृष्ण भगवानुवाच्य। कृष्ण को श्री श्री कहते हैं क्योंकि उनको श्रेष्ठ बनाने वाला बाप है। भारतवासी बेचारे यह नहीं जानते कि कृष्ण ही नारायण बनते हैं।
हम अभी कहते हैं बेचारे बेसमझ हैं, सब गरीब दुखी पतित हैं, हम भी थे परंतु अभी हम पावन बन रहे हैं। पतित पावन बाप अब हमको मिला हुआ है। कृष्ण को पतित पावन नहीं कहा जाता है। नई पावन दुनिया बनाने वाला रचयिता बाप ही है, जिसको परम पिता परमात्मा सर्वशक्तिमान कहा जाता है। वो ही पतित दुनिया को पावन बनाने वाला है, पतित सृष्टि को पावन बनाने वाला है। पतित सारी सृष्टि है। रावण पतित बनाते हैं, पतित पावन एक ही ईश्वर है। मनुष्य पतित से पावन बना नहीं सकते कोई भी हालत में। सारी दुनिया का सवाल है ना। समझो करके सन्यासी एक दो करोड़ पावन हो, फिर भी पाँच छः सौ करोड़ पतित है ना, तो जरूर इसको पतित दुनिया ही कहेंगे ना। वास्तव में शिव भगवानों वाच्य पतित दुनिया में एक भी पावन हो नहीं सकता, क्योंकि अगर पवित्र बन रहे हैं, शरीर तो विकार से पैदा हुआ, वो तो पतित है ना। तो जैसे देवी देवताएं संपूर्ण निर्विकारी पावन होते हैं, ऐसे शिव भगवानों वाच्य हैं, कोई भी पावन हो नहीं सकता। तो बाप कहते हैं तुम बच्चों को पावन बनाने के लिए सारी सृष्टि को पावन बनाता हूँ, तत्वों सहित। शिव बाबा फिर सारी सृष्टि को पावन बना देते हैं। पतित पावन का अर्थ ही है विश्व को पावन बनाने वाला। शिव बाबा खुद कहते हैं मैं पतित से पावन बना रहा हूँ, तुमको ही पावन दुनिया का मालिक बनना है। नई दुनिया में है आदि सनातन देवी देवता धर्म, यह भी कोई नहीं जानते। शिव बाबा को भी कोई नहीं जानते। पूछो तुम जो निराकार परम पिता परमात्मा शिव की जयंती मनाते हो, वो कब आया? निराकार आया कैसे? जरूर निराकार तो शरीर में ही आएगा ना, तब तो कर्म कर सके। आत्मा शरीर बगैर कर्म थोड़ी कर सकेगी। <coughs> सॉरी, परमात्मा आकर जरूर ऊंच बनाने का ही कर्म करेंगे। सारे विश्व को पावन बनाना यह भी एक के ही हाथ में है। मनुष्य तो दुखी ही दुखी हैं, भक्त भगवान को बुलाते हैं, तो जरूर भगवान एक होना चाहिए, भक्त अनेक हैं। शिव भगवानों वाच्य। मैं शिव भगवान तुम बच्चों को राजयोग और सृष्टि चक्र का ज्ञान समझाता हूँ। अर्थात अब तुम्हारी आत्मा को सृष्टि चक्र का ज्ञान है। जैसे मुझ बाप को सृष्टि के चक्र का ज्ञान है, मैं आया हूँ तुमको सिखलाने। सृष्टि चक्र फिरना तो जरूर है, पतित से पावन बनना है। कोई तो निमित्त बनते हैं ना। पांच विकारों रूपी जेल से लिबरेट करने मैं आता हूँ। मैं शिव हूँ जो अभी इस तन में बैठा हूँ। तुम कहेंगे मैं आत्मा इस शरीर में बैठा हूँ। हम आत्मा ही बैठी हैं और शिव परमात्मा हैं, वो ब्रह्मा के तन में आकर के हमको ये सब ज्ञान देते हैं। परमपिता परमात्मा स्टार मिसल हूँ। मेरा शिव नाम एक ही है। तुम ही, तुम कौन हो? बाबा शिव और हम हैं। तुम ही शालिग्राम हो, परंतु तुम्हारा नाम चौरासी जन्मों में बदलता रहता है। शिव बाबा जन्म मरण के चक्कर में नहीं आता। मेरा तो एक ही नाम है, मैं पुनर्जन्म नहीं लेता हूँ। गीता में जिसका नाम डाल दिया वह तो पूरे चौरासी जन्म लेते हैं। ऐसे नहीं कि श्री कृष्ण ने गीता सुनाई, ये बड़ी समझने की बात है। मनुष्य के हाथ में कुछ नहीं है, जो कुछ करते हैं सो परम पिता परमात्मा करते हैं। मनुष्य को शांति सुख देना ये बाप का काम है। हमेशा महिमा एक बाप की ही करनी है, और कोई की महिमा है ही नहीं। लक्ष्मी नारायण की भी महिमा है नहीं, परंतु राज्य करके गए हैं तो समझते हैं ये स्वर्ग के मालिक थे। वंडर तो देखो, वो जड़ चित्र यहाँ चैतन्य में बैठे हैं। शिव भगवानों वाच्य, तुमको राजाओं का राजा पूज्य बनाता हूँ। पूज्य लक्ष्मी नारायण ही फिर आप ही पुजारी बनेंगे। तो जो पास्ट हो गए हैं उनका फिर मंदिर बनाकर पूजन करते हैं। यह सिद्ध कर बताना है। ऐसे नहीं कि ईश्वर आपे ही पूज्य आपे ही पुजारी बनता है, नहीं। मनुष्य यह भी नहीं जानते कि मैं परमात्मा कहाँ निवास करता हूँ। मेरे जो बच्चे शालिग्राम हैं वह भी यह नहीं जानते कि हम कहाँ के रहने वाले हैं।
आत्माओं और परमात्मा का घर एक ही है, स्वीट होम। सिर्फ स्वीट फादर होम नहीं कहेंगे। अभी तुम जानते हो निर्वाण धाम हमारा घर है, वहाँ हमारा फादर है। सिर्फ घर को याद करेंगे तो ब्रह्म के साथ योग हो गया ना। उनसे विकर्म विनाश हो ही नहीं सकते। ब्रह्म भल ब्रह्म योगी तत्व योगी हैं, परंतु उनके विकर्म विनाश नहीं हो सकते। हाँ, भगवा भावना से करके अल्पकाल के लिए सुख मिलता है। जितना याद करेंगे उतना शांति मिलेगी। तो बाप कहते हैं उनका योग रॉन्ग है। तुमको याद करना है एक बाप को। बाप कहते हैं मुझे याद करने से तुम्हारे विकर्म विनाश होंगे। श्री कृष्ण ऐसे कह नहीं सकते। वह तो वैकुंठ का मालिक है, वह थोड़ी कहेगा अशरीरी मन बाप को याद करो या मुझे याद करो। सारा मदार गीता को करेक्ट कराने पर है। गीता खंडन होने के कारण भगवान की हस्ती गुम हो गई है। कह देते हैं ईश्वर का कोई नाम रूप है ही नहीं। अब नाम रूप काल तो आत्मा का भी है। आत्मा का नाम आत्मा है, वह भी परम पिता परमात्मा है। परम अर्थात सुप्रीम, ऊंच ते ऊंच। वह जन्म मरण रहित है। अवतार लेते हैं। ड्रामा में जिसका पार्ट है उनमें ही प्रवेश करते हैं और उसका नाम ब्रह्मा रखते हैं। ब्रह्मा नाम कभी बदल नहीं सकता। हर कल्प बाबा ब्रह्मा के ही तन में आएंगे, जिसका नाम स्वयं ब्रह्मा रखते हैं, नाम कभी भी बदल नहीं सकता। ब्रह्मा द्वारा ही स्थापना करते हैं, तो वह श्री कृष्ण के तन में थोड़ी आएगा। अगर वह दूसरे में आए तो भी उनका नाम ब्रह्मा रखना पड़े। जिसके भी तन में आएगा उसका नाम ब्रह्मा ही रखना पड़े। मनुष्य कहते हैं दूसरे कोई में क्यों नहीं आता? अरे वह भी किसके तन में आए? वो आते ही हैं ज्ञान देने के लिए। दिन प्रतिदिन मनुष्य समझते जाएंगे, तुम्हारी वृद्धि होती जाएगी। अवस्था बड़ी अच्छी चाहिए। जैसे ड्रामा के एक्टर्स को मालूम होता है हम घर से स्टेज पर पार्ट बजाने आए हैं।
वैसे हम आत्मा ये शरीर रूपी चोला लेकर के पार्ट बजाती हैं। वो हद का ड्रामा और ये है बेहद का ड्रामा जो चौरासी जन्मों का पार्ट आत्मा बजाती है। फिर वापस जाना है, शरीर छोड़ना पड़ता है। तुम्हें तो खुशी होनी चाहिए, डरना नहीं चाहिए। तुम बहुत कमाई कर सकते हो। शरीर छोड़ने वाले खुद भी समझ सकते हैं हमने कितनी कमाई की है। तुम समझते हो जो शरीर छोड़कर गए हैं उनमें से किसका मर्तबा बड़ा कहें। फलानी बहुत सर्विस करते थे, जाकर दूसरा शरीर लिया, इन एडवांस गए। उनका इतना ही पार्ट था, फिर भी कुछ ना कुछ ज्ञान लेने के लिए आ जाएं, हो सकता है। वारिस तो बन गए ना, किसके साथ हिसाब किताब चुकतो करना होगा वो खलास करना करने गए हैं। आत्मा में तो ज्ञान के संस्कार है ना, संस्कार आत्मा में ही रहते हैं, वह गुम नहीं हो सकते। कहाँ अच्छी जगह सर्विस करते होंगे, नॉलेज के संस्कार ले गए तो कुछ ना कुछ जाकर सर्विस करेंगे। ऐसे तो नहीं सब जाते रहेंगे, नहीं। हाँ, इतना ज़रूर है योग में रहने से आयु बढ़ती है। मैनर्स भी अच्छे चाहिए। कहते हैं बाबा आप कितने मीठे हो, मैं भी आप जैसा मीठा बनूंगा, हम भी ज्ञान सागर बनेंगे। बाप कहते हैं अपने को देखते रहो, मैं मास्टर ज्ञान सागर बना हूँ, माता पिता समान औरों को ज्ञान देता हूँ। हमारे से कोई नाराज़ तो नहीं होता है। शांति को धारण किया है, शांति हमारा स्वधर्म है ना। अपने को अशरीरी आत्मा समझना है, देखना है मेरे में कोई विकार तो नहीं है। अगर कोई विकार होगा तो ना पास हो जाएंगे। ऐसे ऐसे अपने से बातें करनी पड़ती हैं। यह है विचार सागर मंथन मंथन कर अपने आप को परफेक्ट बनाना श्री मत से। बाकी सब आसुरी मत से अनपरफेक्ट बनते जाते हैं। हम भी कितने अनपरफेक्ट थे, कोई गुण नहीं था। गाती है ना मैं निर्गुण हारे में, कोई गुण नहीं। अक्षर कितने अच्छे हैं, महिमा सारी परम पिता परमात्मा की है। गुरु नानक भी उनकी महिमा करते थे।
तो मनुष्यों को भी समझाना है। यह भी बच्चे जानते हैं, कल पे पहले जिसका सैपलिंग लगा था वही आएंगे और धारणा करेंगे। नहीं तो जैसे वायरे माफिक आया और गया, कंफ्यूज रहते हैं, सुना समझा नहीं तो आया और गया। यहाँ तो तुम जानते हो हमको नॉलेजफुल फादर ने जो नॉलेज दी है वह कोई में भी नहीं है। हम गुप्त वेश में हैं, फिर हम भविष्य में स्वर्ग के मालिक बनेंगे। कर्म तो सब कर रहे हैं, परंतु मनुष्यों के कर्म सब विकर्म होते हैं, क्योंकि रावण की मत पर करते हैं। हम श्री मत पर कर्म करते हैं। श्रीमत देने वाला है बाबा। बाबा ने समझाया है तुम हो सेल्वेशन आर्मी। सेल्वेशन आर्मी उनको कहा जाता है जो किसके डूबे हुए बेड़े को पार लगाते हैं, दुखी को सुखी बनाते हैं। अभी तुम श्री मत पर सबका बेड़ा पार कर रहे हो। बलिहारी तो शिव बाबा की ही है ना। हम तो मूर्ख थे, <clears throat> ये ब्रह्मा बाबा बोल रहे हैं। बाकी मत मिलने से फिर औरों को भी मत देते हैं। बाप सन्मुख आकर के श्री मत देते हैं। रावण तो कोई चीज़ नहीं जो आए माया विकारों में घसीट लेती है। यहाँ तो बाप मत देते हैं, जैसे स्कूल में टीचर पढ़ाते हैं। रावण तो कोई चीज़ नहीं जो उल्टा पढ़ाए, बाप तो है ही ज्ञान का सागर। रावण को सागर या नॉलेजफुल नहीं कहेंगे। तुम अब श्रीमत पर चल रहे हो, तुम ब्राह्मण बन यज्ञ की सेवा करते हो। तुमको राजयोग और ज्ञान सिखलाना है। वह जब यज्ञ रचते हैं तो शास्त्र रखते हैं ना। रुद्र यज्ञ रचते हैं, परंतु रुद्र है कहाँ? यहाँ तो रुद्र शिव बाबा प्रैक्टिकल में है। प्रेजेंट में रुद्र ज्ञान यज्ञ रचा हुआ है। जो पास्ट था वह प्रेजेंट है, फिर पास्ट हो जाएगा, ऐसे होता ही रहता है। कलयुग भी पास्ट हो, फिर सतयुग आना चाहिए। अब संगम युग प्रेजेंट है, पास्ट जो हुआ उसका यादगार है। जिसका जड़ यादगार है वह अब प्रेजेंट चैतन्य में है। जो ऊंच पद पाते हैं, माला भी उन्हों की बनी है, रुद्र माला है ना। यह सभी है जड़ चित्र।
जरूर कुछ करके गए हैं तब तो रुद्रमाला कहते हैं ना। तुम चैतन्य में शिव बाबा की माला नंबर वार बन रही हो। जितना योग लगाएंगे उतना नज़दीक जाकर रुद्र के गले का हार बनेंगे। अभी हम संगम पर हैं, ऐसी ऐसे अपने से बातें करनी चाहिए। तुमको तो ज्ञान है, तुम्हारे अंदर ये चलता रहता है। हम असल शिव बाबा के बच्चे हैं, इस विश्व के मालिक बनेंगे, फिर चक्र में आएंगे। इसको स्वदर्शन चक्र कहा जाता है। कई मनुष्य कहते हैं तुम औरों की निंदा क्यों करते हो? बोलो भगवानुवाच्य लिखा हुआ है, बाकी हम किसी की निंदा नहीं करते हैं। अच्छा, मीठे मीठे सिक्के लदे बच्चों प्रति माता पिता बाप दादा का याद प्यार। गुड मॉर्निंग, डायमंड मॉर्निंग। रूहानी बाप की रूहानी बच्चों को नमस्ते। हम रूहानी बच्चों की रूहानी माता पिता बाप दादा को याद प्यार। गुड मॉर्निंग, डायमंड मॉर्निंग, ओम नमस्ते। धारणा के लिए मुख्य सार है श्रीमत पर हर कर्म श्रेष्ठ करना है। सबके डूबे हुए बेड़े को श्रीमत पर पार लगाना है। दुखियों को सुख देना है। सेकंड पॉइंट, अंदर स्वदर्शन चक्र फिराते रुद्र माला में नज़दीक आने के लिए याद में रहना है। ज्ञान का मंथन करना है, अपने आप से बातें जरूर करनी है। वरदान, ब्राह्मण जीवन में सदा आनंद और मनोरंजन का अनुभव करने वाले, मनोरंजन का अनुभव करने वाले खुश नसीब भाव। खुश नसीब बच्चे सदा खुशी के झूले में झूलते। ब्राह्मण जीवन में आनंद व मनोरंजन का अनुभव करते हैं। ये खुशी का झूला सदा एक रस तब रहेगा जब याद और सेवा की दोनों रस्सियां टाइट हों। एक भी रस्सी ढीली होगी तो झूला हिलेगा और झूलने वाला गिरेगा। इसलिए दोनों रस्सियां मजबूत हों तो मनोरंजन का अनुभव करते रहेंगे। सर्वशक्तिमान का साथ हो और खुशियों का झूला हो तो इस जैसी खुश नसीबी और क्या होगी। स्लोगन, सबके प्रति दया भाव कृपा दृष्टि रखने वाले ही महान आत्मा हैं। सबके प्रति दया भाव और कृपा दृष्टि रखने वाले ही महान आत्मा हैं। ओम शांति।
आज का अव्यक्त इशारा शुरू होता है, जमा का खाता बढ़ाओ, बचत की स्कीम बनाओ। जैसे याद से मनसा की शक्ति जमा करते हो, साइलेंस में बैठते हो, तो संकल्प शक्ति जमा होती है। ऐसे वाचा कर्मणा इन दोनों शक्तियों को भी जमा करने की स्कीम बनाओ। बोल में जमा करने का साधन है कम बोलो और मीठा बोलो, स्वमान से बोलो। ऐसे ही कर्मणा में सेवा में जमा का खाता तब बढ़ता है जब कोई भी कर्म योग युक्त युक्ति युक्त स्थिति में स्थित रहकर करते हो। ओम शांति।